Hello everyone, how are you all. आज हम सीखेंगे घर में बोले जाने वाले कुछ इजी से इंग्लिश sentences. तो चलिए शुरू करते हैं। जाओ अपने हाथ धो लो। Go and wash your hands. जब आप किसी को ये बोलना चाहोगे कि जाओ अपने हाथ धो लो तो आप क्या यूज करोगे? Go and wash your hands. या फिर आप ये भी बोल सकते हो go and wash your hands properly, यानी कि अपने हाथ ठीक से धो लो या अच्छी तरह धो लो। खाना तैयार है, फूड इज रेडी। खाना यानी कि फूड, रेडी मतलब तैयार और इज है, फूड इज रेडी। पंखा बंद कर दो, स्विच ऑफ द फैन। अगर पंखा चलाना है तो क्या बोलोगे? स्विच ऑन द फैन। अगर पंखा बंद करना है तो आप बोलोगे स्विच ऑफ द फैन। मेरे लिए चाय बना दो, प्रिपेयर टी फॉर मी। या आप ये भी बोल सकते हो कि प्लीज मेरे लिए चाय बना दो, तो आप बोलोगे please prepare tea for me. दरवाजा बंद कर दो, शट या क्लोज द डोर। कुछ लोग डोर को गेट बोलते हैं, नहीं, दरवाजा जो होता है उसको डोर बोलते हैं, गेट नहीं बोलते। गेट होते हैं वो बड़े जो आयरन के गेट बने होते हैं, जैसे स्कूल के बाहर बड़ा सा गेट बना होता है तो उसको गेट बोलते हैं, लेकिन जो घर में हमारे दरवाजे लगे होते हैं उसको डोर बोलते हैं। तो शट द डोर और क्लोज द डोर भी आप बोल सकते हो। सोने से पहले बर्तन धो देना, do the dishes before sleeping. ठीक है, डिशेस मतलब बर्तन, बिफोर मतलब पहले, स्लीपिंग मतलब सोने से पहले, तो do the dishes before sleeping, धोने से पह-, सोने से पहले बर्तन धो देना। क्या तुमने दरवाजा बंद किया? अगर आपको किसी से पूछना है, अपने घर के फैमिली मेंबर से कंफर्म करना है, क्या तुमने दरवाजा बंद किया, तो आप पूछोगे did you lock the door. ठीक है, did you lock the door. Lock मतलब बंद करना, डोर दरवाजा। क्या किसी ने मेरा चश्मा देखा है? Has anyone seen my spectacles. Spectacles मतलब चश्मा। मैं टीवी में न्यूज देखूंगी। I will watch news in the TV. Watch मतलब देखना, टीवी आपको पता है, news. I will watch news in the TV देखूंगी क्यों? क्योंकि उसने बोला मैं देखूंगी। I will watch news in the TV. आंच तेज कर दो, टर्न अप द हीट। अगर गैस की आंच आपको तेज करवानी है स्टोव की, तो आप बोलोगे टर्न अप द हीट। खीरा काट दो, स्लाइस द कुकुम्बर।
आप रात को क्या खाना खाना चाहेंगे? What would you like to have for dinner? रात को हमारा डिनर ही बनता है तो इसलिए हमने डिनर वर्ड यूज करा है। What would you like to have for dinner, ठीक है। तो रात को क्या खान, खाना खाना चाहेंगे, तो आप बोलोगे what would you like to have for dinner. तो दोस्तों अगर ये sentences और वर्ड्स आपको अच्छे लगे और आपको ये लेसन समझ आया तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करें जो भी आपको वीडियो चाहिए, कोई ऐसा टॉपिक जिसमें आपको क्वेरी है वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।